नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको लौकी की टॉप वैरायटी के बारे में बताएंगे। दोस्तों, अगर आप लौकी खेती करने की सोच रहे हैं तो हम आपको ऐसी best variety के बारे में बताएंगे जिसकी खेती करके आप एक एकड़ में लाखों कमा सकते हैं। और आप इसकी बुआई कब करेंगे, इसमें कौन-कौन सी खाद लगती है और कौन-कौन सी दवाओं की ज़रूरत होती है, इससे आप लाखों का इनकम कैसे करेंगे, इस सब के बारे में बताए हैं। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, वीडियो को स्किप मत करना। नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल शिव फार्मर में आपका स्वागत है। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे हमारी अगली वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंच सके। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं बीजों की। तो मार्केट में बहुत सारे कंपनियों के बीज आते हैं, लेकिन आपको बी एन आर कंपनी की सरिता वैरायटी को ही चुनाव करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों इस लौकी में क्वालिटी जो है वो बहुत ही अच्छी होती है और इसका पैदावार बहुत अधिक होती है और देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत होती है। या एफ वन कंपनी की हाइब्रिड seeds है। इसके फल की क्वालिटी की बात करें तो इसका फल एक समान होता है, ना तो ज़्यादा लंबा होता है और ना तो ज़्यादा छोटा होता है, और जिससे मार्केट में इसका डिमांड अधिक रहता है। और इसके कलर की बात करें तो यह हरा कलर का होता है। अब बात करें इसकी बुआई की तो दोस्तों आप इसकी बुआई लास्ट जनवरी से लेकर फरवरी तक कभी भी कर सकते हैं। यह बुआई के 45 से 50 दिनों में इसकी पहली हार्वेस्टिंग हो जाती है। इसकी फसल लगभग तीन महीने तक लगातार चलती रहती है और दूसरी बुआई जून से लेकर जुलाई माह तक कर सकते हैं। अगर आप जुलाई से इसकी बुआई करना चाहते हैं तो मिट्टी का चुनाव ऐसा करना पड़ेगा जिसमें जल भराव ना हो, और इसकी बुआई मेड़ विधि या बेड विधि से इसकी बुआई करने से अधिक उत्पादन होगा। दोस्तों, बीज से बीज की दूरी दो फीट रखें और क्यारी से क्यारी की दूरी आठ से दस फीट रखें, क्योंकि यह बेलदार फसल है और इसकी बेलें बहुत अधिक तक फैलती हैं। अगर इसकी दूरी सही नहीं रखेंगे तो इसमें उत्पादन में काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा। दोस्तों, इसकी मिट्टी की तैयारी की बात करें तो जैसे आप हर फसल के लिए खेत को तैयार करते हैं उसी प्रकार इसका भी खेत तैयार करना पड़ेगा। एक बार हैरो से इसकी जुताई करें और फिर रोटावेटर से पाटा लगाएं और फिर बेड बनाकर इसकी बुआई करें। और इसमें खाद की बात करें तो दोस्तों, एक एकड़ में तीन ट्रॉली गोबर की सड़ी खाद डालें और 50 किलो फास्फोरस और 30 किलो पोटास और 30 किलो नाइट्रोजन डालकर मिट्टी को अच्छी तरीके से जुताई करें। उसके बाद फिर लौकी की बुआई करें। अब बात आती है इसके बीजों की। दोस्तों, लौकी का बीज एक एकड़ में लगभग 300 से साढ़े तीन सौ ग्राम लग जाते हैं। अब बात करें इसमें लगने वाले रोग और कीटों की। दोस्तों, लौकी की फसल में ज़्यादातर कीटों का प्रकोप नहीं होता है, लेकिन थोड़ा बहुत कीट लगते हैं, जैसे कि इल्लियों का प्रकोप होता है, जो फल के ऊपरी हिस्से को खाकर ख़राब कर देती हैं, जिससे मार्केट में उसका अच्छा रेट नहीं मिलता है। इसके लिए किसान भाइयों कोई भी कीटनाशक का स्प्रे कर सकते हैं, लेकिन आप सब इमामेक्टिन बेंजोएट का स्प्रे करते हैं तो अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है।
दोस्तों, इसके डोज की बात करें तो 15 लीटर पानी में 8 ग्राम डालकर स्प्रे करेंगे तो इल्लियों की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। इसमें रस चूसक कीटों का भी प्रकोप देखने को मिलता है, जिससे आपका पौधा कमज़ोर हो जाता है, उससे फल के उत्पादन में काफ़ी ज़्यादा प्रभाव होता है। इसके लिए किसान भाइयों, आप इमिडाक्लोप्रिड सत्रह दशमलव आठ परसेंट वाला जो एस एल फॉर्म में आता है उसका स्प्रे कर सकते हैं। इसकी डोज की बात करें तो आठ से दस एम एल पंद्रह लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे करेंगे तो रस चूसक कीटों से छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों, इसके बाद आता है सफ़ेद मक्खी का प्रकोप। दोस्तों, लौकी की फसल में सफ़ेद मक्खी का भी अटैक होता है। इसके लिए आप एसीटाप्रिडमाइट का स्प्रे कर सकते हैं, जिससे सफ़ेद मक्खी से आसानी से छुटकारा मिल जाएगा। इन सब का ध्यान देते हैं तो आपको लौकी की फसल में अच्छा मुनाफा देखने को मिलेगा। दोस्तों, हमें उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।